ठीक है, स्वागत है आप सबका आज के वीडियो में। तो आज के वीडियो में हम देखेंगे कि दोषी को इंग्लिश में क्या कहते हैं। तो दोषी को इंग्लिश में ट्रांसलेट करके हम कहते हैं गिल्टी या कल्प्रिट। यानी कि किसी इंसान ने अगर कोई गलती की है तो वो उस काम का दोषी है, वो उस चीज़ के लिए गिल्टी है या उसका कल्प्रिट है। फॉर एग्जाम्पल, उसने अपने अपराध के लिए दोषी ठहराया गया, he was found guilty of his crime, यानी कि उसने गलती की है।